जय हिंद, स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, रेलवे असिस्टेंट लोको पायलट पाँच हजार छह सौ छियानवे पदों पर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और कल से यानी 20 जनवरी से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। 19 फरवरी तक आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे रहे होंगे जो अभी-अभी 10वीं पास करके आए हैं और जिन्होंने अभी-अभी 2 साल का आईटीआई डिप्लोमा पूरा किया है, तो वो भी बच्चे इस भर्ती में शामिल होंगे। तो ऐसे में उनके सामने एक थोड़ी सी दुविधा रहेगी कि जो पहला एग्जाम रहेगा cbt 1, उसकी कट ऑफ कितनी रह सकती है, कितने नंबर लेके आए कि cbt 1 आपका पार हो जाए और cbt 2 के लिए आप क्वालिफाई हो जाएं। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं, क्योंकि रेलवे की इस भर्ती में लाखों बच्चे शामिल होने वाले हैं, कंपटीशन बहुत ज्यादा रहने वाला है। तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में रहेगा कि 75 नंबर का जो cbt 1 होगा उसमें आखिरकार कितना स्कोर करना पड़ेगा ताकि cbt 1 आपका पास हो। तो वीडियो को ध्यान से और पूरा जरूर देखिए दोस्तों। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की latest news update, result, notification को पाने के लिए हमारे Telegram channel को ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो सबसे पहले तो एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको पता है कि जो cbt 1 होने वाला है उसमें अकेला मैथ और रीजनिंग 45 नंबर का आने वाला है। 45 क्वेश्चन केवल मैथ और रीजनिंग के मिलने वाले हैं। तो केवल ये दो सब्जेक्ट ही आपका सिलेक्शन डिसाइड कर देंगे दोस्तों, क्योंकि जनरल साइंस आपकी 20 नंबर के आने वाली है, करंट अफेयर और जीके आपकी 10 नंबर के आने वाली है। तो cbt 1 में दोस्तों आप देखोगे तो मेन रोल आपका जो है मैथ और रीजनिंग का रहने वाला है। और जो cbt 2 होगा दोस्तों उसमें भी मैथ और रीजनिंग और साइंस आएंगे, तीनों 100 क्वेश्चन 100 नंबर, तो उसमें भी मैथ और रीजनिंग का अच्छा खासा वेटेज आपको देखने को मिलेगा। तो ये हम एक स्पेशल बैच लेके आ रहे हैं दोस्तों, गरीब रथ बैच हमारा नाम है बैच का। 29 जनवरी से इसकी क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं और फीस केवल 199 रुपए, यानी जितने में महीने का आपका एक रिचार्ज होता है मोबाइल का, उससे भी कम फीस में मैथ और reasoning railway assistant loco pilot के लिए कंप्लीट मिलेगा। अर्थमेटिक एडवांस जितना असिस्टेंट लोको पायलट में जिस लेवल का पूछा जाएगा एडवांस वो हम करवाएंगे। तो आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और अभी जाके इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हो। 29 जनवरी से इसकी क्लास, जो सिलेबस की क्लास है वो ऐप पे स्टार्ट हो जाएंगी। इसके अलावा दोस्तों कल से यूट्यूब पे मैथ और रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट हम शुरू कर रहे हैं रेलवे एएलपी के लिए, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दोस्तों आप एक बात जानते हैं कि भैया नोटिफिकेशन है वो आ चुका है, ठीक है, ये आप जानते हैं कि 20 जनवरी से यानी कल से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। 20 फरवरी, लगभग 19-20 फरवरी तक आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। और वैकेंसियों की बात करें तो दोस्तों आप जानते हैं कि वैकेंसियां अभी 5696 है, लेकिन 5696 को देखकर डरना नहीं है।
ये वैकेंसी आपकी इंक्रीज होंगी, क्यों होंगी वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। एज लिमिट यहां पे 1 जुलाई 2024 को, 1 जुलाई 2024 को जनरल कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो 18 से आपकी 30 साल उम्र होनी चाहिए। अगर कोई बच्चा ओबीसी से बिलोंग करता है, ठीक है, ओबीसी से आप बिलोंग करते हैं तो 18 से 33 साल तक हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और एससी एसटी में अगर आप हैं तो 18 से भैया 35 साल। लेकिन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपके पास 10वीं के साथ साथ आईटीआई डिप्लोमा होना चाहिए और आईटीआई आपका इलेक्ट्रीशियन, मैकेनिक, ये मेन ट्रेड है जिसमें आपके पास डिप्लोमा होगा तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये आप जानते हैं, इसके बारे में आपने पढ़ लिया होगा। अब ये एक छोटी सी एप्लीकेशन थी जो रेलवे एसोसिएशन की तरफ से भेजी गई थी, all India loco running staff association की तरफ से एप्लीकेशन जो दिल्ली हेडक्वार्टर है उनको भेजी गई है। और इसमें मुद्दा उठाया गया है कि भैया रेलवे में अभी एएलपी के लगभग 16,373 पद अभी खाली हैं और आपने जो वैकेंसी निकाली है इसमें आपने केवल 2023 की जो वैकेंसी है 5,696 पद निकाले हैं, ठीक है। और आप देख रहे हो कि रेलवे में ऑलरेडी स्टाफ की कमी है, जो वर्कर है उन पे बर्डन बहुत ज्यादा है, 12 से 20 घंटे इनको काम करना पड़ता है। तो ऐसे में जो ये 5,696 पदों का जो नोटिफिकेशन है ये डिसअपॉइंटमेंट करने वाला है, यानी एक प्रकार से निराश करने वाला है। तो इसमें ये मांग उठाई गई है, एक एप्लीकेशन दी गई है कि भाई सर ये जो वैकेंसियां 5,696 है इनको थोड़ा सा इंक्रीज कीजिए सिचुएशन को देखते हुए, और जो भर्ती प्रक्रिया है उसको भी थोड़ा सा फास्टली कीजिए। पिछले आपने देखी होगी 2018 में भर्ती आई, 2020 में जाके उसका पेपर हुआ, ठीक है, 21-22 में उनको बच्चों को ज्वाइनिंग मिली है। तो एक भर्ती ओवरऑल 4 से 5 साल का समय ले लेती है रेलवे का। तो ये भी इसमें बात कही गई है कि भैया आप थोड़ा प्रोसेस को भी थोड़ा सा स्पीड कीजिए और जो वैकेंसियां है 5,696 इनको थोड़ा सा इंक्रीज करिए सूटेबली। वैकेंसी अभी रेलवे में कितनी है दोस्तों, एलपी की 16,373 पद खाली है और 5696 पदों पर यह वैकेंसी निकली है। तो इसका मतलब यह है कि वैकेंसी कहीं ना कहीं आप मान के चलिए कि 10,000 से लेके 15,000 के बीच में रहने वाली है, ठीक है। तो खाली नोटिफिकेशन को देख के आपको घबराना नहीं है कि भैया वैकेंसी आप बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगी, डेफिनेटली बढ़ेंगी दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों CBT 1 CBT 2 होगा, फिर आपका एक ट्रेड स्पेशल टेस्ट होता है 75 नंबर का सीबीटी 2 के बाद दोस्तों, उसके बाद आपका मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। तो CBT 1 का एग्जाम पैटर्न देख लेते हैं। इसमें आपसे 4 सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, मैथ जो कि 20 क्वेश्चन 20 नंबर, रीजनिंग 25 क्वेश्चन 25 नंबर, साइंस आएगी स्पेशल 20 क्वेश्चन 20 नंबर के, और 10 नंबर में आपका सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर आपका पूछ लिया जाएगा। तो CBT 1 में 75 क्वेश्चन मिलेंगे, 75 नंबर का पेपर होगा, 1 घंटा आपको मिलेगा पेपर को करने के लिए और 1/3 की यहां पे नेगेटिव मार्किंग होने वाली है। अब 75 में से कितना स्कोर आपको करना होगा ताकि CBT 1 आपका क्लियर हो जाए, तो ये हमने अलग-अलग आरआरबीज की कट ऑफ यहाँ पे देखी है, आपको निकाल के दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड बैंगलोर की है, ठीक है। तो बैंगलोर में आप देखिए दोस्तों अलग अलग ट्रेड की कितनी, असिस्टेंट लोको पायलट दोस्तों, मैकेनिकल ट्रैक्शन, ठीक है, पीवे प्रोडक्शन, ब्रिज वर्क, अलग अलग ट्रेड होती है दोस्तों इनमें। तो एएलपी की सबसे ऊपर है। यहां पे जनरल की कट ऑफ दोस्तों 45.46 गई दोस्तों। एससी कैटेगरी में आपको 75 में से कितने में से दोस्तों, 75 में से 30 नंबर लेने होंगे, एसटी में 25 नंबर लेने होंगे और ओबीसी में 38 नंबर पे आपका CBT 1 है वो क्लियर हो जाता है, ठीक है दोस्तों। दूसरा देखते हैं, तो ये आप देखिए दोस्तों, ये आरआरबी चेन्नई का है, ठीक है। सबसे ऊपर assistant loco pilot electoral traction वही पोस्ट है दोस्तों। जनरल कैटेगरी में 40 नंबर, 32 नंबर एससी में और एसटी में भैया नोट यहाँ पे है नहीं डाटा यहाँ पे, और ओबीसी में 30 नंबर पे आपका CBT 1 है वो पूरा हो जाता है दोस्तों। ये एक्स मैन का है, लेकिन यहाँ पे ओपन कैटेगरी का भी यहाँ पे मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा आप देखोगे यहाँ पे जो आरआरबी चंडीगढ़ है दोस्तों, ये चंडीगढ़ की है दोस्तों, ये चंडीगढ़ का है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे कट ऑफ लगभग 50 के आसपास जा रही है, 57 के आसपास भी यहाँ पे जा रही है। अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा पटना का आप देखोगे दोस्तों तो पटना में भी दिखाया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए असिस्टेंट लोको पायलट ट्रैक्शन वही पोस्ट है, तो यहाँ पे 40 नंबर, 30 नंबर, 25 नंबर और 30 नंबर। तो इसका मतलब ये है कि, और ये दोस्तों normalise cut off marks first stage computer based test CBT 1, short listing of second stage, ठीक है। तो इसमें कोई ऐसा नहीं कि खुद हमने बनाया है, ये आरआरबीज की उनके ऑफिशियल साइट पर ये चीजें पड़ी हुई हैं, आप खुद भी जाके देख सकते हो। अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग कट ऑफ है दोस्तों। ये इलेक्ट्रिकल का है, ये मैकेनिकल के लिए है, तो इस मैकेनिकल में आपको कम से कम 47 नंबर चाहिए, ठीक है। तो अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग है। लेकिन इस बार आप जानते हैं कि एएलपी है भैया, तो एएलपी की हम अगर ओवरऑल यहाँ पे बात करें तो इस बार क्या रहने वाली है, तो 2024 में दोस्तों वैकेंसी अभी फिलहाल 5696 है। और आप अगर फॉर्मों की बात करोगे तो फॉर्म आप मान के चलिए दोस्तों कम से कम 25 से 30 लाख फॉर्म यहां पे भरे जाने की उम्मीद है, ठीक है। इतना तो आप मान के ही चलिए, क्योंकि रेलवे एनटीपीसी में 35,000 वैकेंसियां जब आई थी तो उनके लिए 1 करोड़ फॉर्म भरे गए थे, ठीक है दोस्तों। तो ये एएलपी की वैकेंसी भी यहाँ पे एक फेमस वैकेंसी है, बहुत ही ज्यादा प्रतिष्ठित और प्रसिद्ध वैकेंसी है। तो वैकेंसी में यहाँ फॉर्म भी बहुत ज्यादा अप्लाई होंगे। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो लाखों बच्चों में से भैया ऐसा नहीं है कि भैया सभी को पास कर देंगे, हालांकि मिनिमम पासिंग मार्क्स भी है 35% 30% जनरल ओबीसी के लिए, लेकिन यहाँ पे कट ऑफ बनती है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे आप मान के चलिए कि अगर आप जनरल कैटेगरी में, अब एक और चीज भी है कि अलग-अलग आरआरबी की अलग-अलग कट ऑफ होती है।
जैसे आरआरबी चंडीगढ़ की आप देखोगे तो कट ऑफ थोड़ी ज्यादा मिलेगी। अगर आप आरआरबी मालदा की देखोगे तो उसकी थोड़ी सी कट ऑफ थोड़ी सी हल्की सी कम मिल सकती है। आरआरबी गुवाहाटी की देखोगे तो उसकी अलग मिलेगी, आरआरबी अजमेर की देखोगे तो उसकी कट ऑफ थोड़ी सी अलग मिल सकती है। लेकिन ओवरऑल मैं बात करूंगा कि आप किसी भी आरआरबी में बिलोंग करते हैं तो ओवरऑल आपका एवरेज स्कोर इतना होना चाहिए, तो आपका सीबीटी 1 क्लियर हो जाएगा। तो जनरल कैटेगरी में दोस्तों 40 से लेके 47 नंबर आप लेके आते हैं, आराम से हो जाएगा। इस बार ईडब्ल्यूएस भी रहने वाला है तो ईडब्ल्यूएस में आपका लगभग लगभग दोस्तों 38 से 42 के आसपास कट ऑफ रहेगी। मतलब इतना टारगेट तो आपको मिनिमम रखना ही पड़ेगा। सीबीटी 1 क्वालिफाई नेचर का है, पास करना होता है। ठीक है दोस्तों, ओबीसी में लगभग आप मान के चलिए कि 38 से लगभग 43 नंबर, एससी में आप मान के चलिए भैया 35 से 38 नंबर, और एसटी मान के चलिए कि 36 से 38 नंबर आपकी कट ऑफ यहाँ पे रह सकती है सीबीटी 1 के दोस्तों। ठीक है, अब ये बिलोंग कर देगा कि कितने बच्चे, हो सकता है बच्चे मान लीजिए बहुत ज्यादा बैठ रहे हैं, वैकेंसी अभी अगर बढ़ती है तो कट ऑफ में एक दो नंबर का फर्क आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन रेंज यही रहने वाली है। ठीक है दोस्तों, रेंज आपकी यही रहेगी, इससे कम कट ऑफ नहीं जाएगी। जर्नल वाला 40% यानी 40 नंबर तो आपको लेके ही आने होंगे मिनिमम, और बिलोंग कर देगा कि कौन सी आरआरबी में आप फॉर्म भर रहे हैं। ठीक है, तो इसका भी हम डाटा लेके आएंगे कि किस आरआरबी में फॉर्म मतलब कट ऑफ कम रहती है, किसमें कंपटीशन ज्यादा रहता है, किसमें फाइनल कट ऑफ ज्यादा रहेगी, सीबीटी 2 की कट ऑफ कितनी गई थी, वो भी हम आपको अगली वीडियोज में बताएंगे दोस्तों। फिलहाल सीबीटी 1 का टारगेट आप रखिए कि कम से कम 75 नंबर आने वाले हैं। तो 75 में आप देखोगे दोस्तों तो आप ध्यान से देखिए, अगर आप मैथ और रीजनिंग पे ही फोकस करते हैं तो 45 क्वेश्चन तो यहीं से आने वाले हैं। अगर आप 45 में से दोस्तों मान लीजिए 35 भी सही करते हैं, मान लीजिए 10 क्वेश्चन आपको नहीं आते और 20 और 10 30, इसमें 50% भी करते हो, 15 नंबर भी यहां पे सही करते हो, तब भी दोस्तों आप 50 नंबर तक पहुंच सकते हो आराम से, सीबीटी 1 आपका क्वालिफाई हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये एक सही तरीके से सही गाइडेंस के साथ आप तैयारी करोगे तो आराम से किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है सीबीटी 1 में तो। और सीबीटी 2 में भी मैथ और रीजनिंग का बहुत अच्छा खासा रोल रहता है, तो मैथ और रीजनिंग को हल्के में नहीं लेना है। तो अगर आप पहली बार रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, सिलेबस चाहते हैं, सिलेबस पढ़ना चाहते हैं, कंसेप्ट सीखना चाहते हैं, ठीक है, हर टाइप हर प्रकार के सवाल को डीपली समझना चाहते हैं, तो आइए गरीब रथ बैच में केवल 199 रुपए में। और कल से यूट्यूब पे मैथ और रीजनिंग के प्रैक्टिस सेट डेली बेसिस पे आपको मिलने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कल से यूट्यूब पे क्लास मिल जाएगी। शेड्यूल आज हो जाएंगी तो टाइम आपको अपने आप पता लग जाएगा। आप हमारे साथ डेली यूट्यूब पे जुड़ के मैथ और रीजनिंग की RRB ALP के लिए प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। और अगर आप सिलेबस आते हैं तो आप हमारे बैच में आइए, केवल 199 रुपए, 200 रुपए में आपको कंप्लीट मैथ और रीजनिंग का सिलेबस मिल रहा है, इससे ज्यादा और क्या लोगे। ठीक है, तो एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके आप डाउनलोड कर लीजिए। पहले आपको रजिस्टर करना है, फिर लॉगिन करना है। जैसे लॉगिन करेंगे तो पेड कोर्स का सेक्शन मिलेगा, वहां पे सबसे ऊपर आपको गरीब रथ बैच मिलेगा, उसका आप ज्वाइन कर सकते हैं। इंफॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करने हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।